मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से यह भविष्यवाणी करता हूं कि 28 अध्याय में जो 21 आशीष के विषय में लिखा है वो आपके जीवन में पूरी हो जाए। वो 21 आशीर्वाद क्या है, आज मैं आपके सामने में एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। कुछ आशीष मैंने बताई और कुछ आशीष जो है आज मैं आपको बताऊंगा, लेकिन वो आशीष आपको कब मिलेगी? यहां पे लिखा हुआ है यहोवा की सुनने के कारण, पहला। दूसरा, उसकी आज्ञा मानने के कारण। तीसरा, उसके मार्गों पर चलने के कारण। चौथा, उसके वचन से ना दाएं मुड़ना ना बाएं मुड़ना, परंतु जैसा उसका वचन कहता है वैसे ही जब चलोगे तो खुदा की आशीष ऑटोमेटिकली आपके लाइफ में पूरी हो जाएगी। आमीन। आइए मैं वो आशीष आपको मैं बताता हूं। तीन से लेकर के पांच तक की जो आशीष थी वो मैंने आपको बताई थी। उसके आगे से उसके आगे हम बढ़ेंगे, लेकिन तीन और पांच भी पढ़ेंगे, तीन से पांच तक भी पढ़ेंगे हम। हाँ,
धन्य हो तू नगर में, धन्य हो तू खेत में, धन्य हो तेरी संतान और तेरी भूमि की उपज और गाय और भेड़ बकरी आदि पशुओं के बच्चे। धन्य हो तेरी टोकरी और तेरी कठौती, धन्य हो तू भीतर आते समय और धन्य हो तू बाहर जाते समय।
हाँ, ये यहां तक मैंने आपको बता दिया था। ये सारी आशीषें आपके जीवन में पूरी हो जाएंगी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, सात वचन।
यहोवा ऐसा करेगा कि तेरे शत्रु जो तुझ पर चढ़ाई करेंगे वे तुझसे हार जाएंगे। वे एक मार्ग से तुझ पर चढ़ाई करेंगे परंतु तेरे सामने से सात मार्ग से होकर भाग जाएंगे।
हाँ, यहां पर परमेश्वर एक आशीष की बात करता है और वो आशीष यह है कि जितने तेरे दुश्मन हैं, जितने तेरे शत्रु हैं, जो तेरा बुरा चाहते हैं, जो तेरे लिए गड्ढे खोदते हैं, जो जादू टोना करते हैं तुझ पर, जो दुष्ट आत्माएं भेजते हैं तेरे लिए, आ, या, या, या तेरे लिए किसी दूसरे के पास जाकर जादू टोना या टोना टोटका करते हैं, ऐसे तेरे जितने भी शत्रु हैं, तेरे जितने भी दुश्मन हैं, वो तुझ पर, वो तुझसे युद्ध तो करेंगे परंतु वो तुझसे जीत नहीं पाएंगे, परंतु वो तुझसे हार जाएंगे। वो आएंगे एक मार्ग से, अर्थात वो एक मार्ग से तुझ पर हमला करेंगे, लेकिन परमेश्वर के स्वर्गदूत सामने खड़े होंगे, उनसे लड़ेंगे और वो सात मार्ग से भाग जाएंगे। अर्थात कहने का मतलब ये कि जितने शत्रु हैं आपके, जो आपका बुरा चाहते हैं, जो आपके लिए गड्ढा खोदना चाहते हैं, वो आपसे युद्ध करके जीत नहीं पाएंगे, वो आपसे हार जाएंगे और आपके सामने वो ठहर नहीं पाएंगे, खड़े नहीं हो पाएंगे, वो आपके सामने से भाग निकलेंगे यीशु मसीह के नाम में। देखो आगे बढ़ते हैं, आठ वचन।
तेरे खत्तों पर और जितने कामों में तू हाथ लगाएगा उन सबों पर यहोवा आशीष देगा। इसलिए जो देश तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे देता है उसमें वो तुझे आशीष देगा।
परमेश्वर कहता है तू जितने कामों में हाथ लगाएगा, तू जितने कामों में हाथ लगाएगा मैं वो सारे कामों में आशीष दूंगा। आपको एक बात बता रहा हूं मेरे प्रियो, बहुत से लोगों ने अपने जीवन में यह महसूस किया होगा, मैं खुद अपने जीवन में महसूस किया जब मैं प्रभु में नहीं था, जब मैं संसार में था तो मैं अपनी किस्मत को बहुत कोसता था। मैं अपनी किस्मत को बहुत कोसता था क्योंकि मेरी किस्मत ऐसी थी, मैंने अपने जीवन के प्रैक्टिकल, अपने लाइफ में मैंने प्रैक्टिकल ये सारी चीजों को देखा कि मैं मट्टी को छूता था, मैं सोने को छूता था तो वो मेरे लिए मट्टी बन जाता था। मैं सोने को भी छू तो वो मेरे लिए मट्टी बन जाता था और हमेशा मैं अपनी किस्मत को कोसता था। आज भी ऐसे बहुत सारे लोग होंगे मेरे प्रियो जो अपनी किस्मत को कोसते होंगे, अपने जीवन को कोसते होंगे। आप सोने को छूते होंगे और वो मट्टी बन जाता है। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? कितने लोगों को समझ? लेकिन जिसकी किस्मत अच्छी होती है ना, वो मट्टी को भी छुएगा तो सोना बन जाता है। समझ में आ रहा है? लेकिन यहां पर बात यह है कि किस्मत उसकी अच्छी होती है जो खुदा यीशु मसीह पर विश्वास करता है और प्रभु यीशु मसीह की सुनता है, आज्ञा मानता है, उसके मार्गों पर चलता है, उसके वचनों को पूरा करता है। खुदा कहता है तू जितने कामों में हाथ लगाएगा, एक नहीं दो नहीं, तू जितने कामों में हाथ लगाएगा वो सारे काम में मैं आशीष दूंगा, मैं बरकत दूंगा। ऐसे बहुत सारे लोग हैं मेरे प्रियो, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बिजनेस में हाथ डालते हैं ना, नौकरी में हाथ डालते हैं, बिजनेस में हाथ डालते हैं, लेकिन वो नौकरी में सक्सेस नहीं हो पा रहे, बिजनेस में वो सक्सेस नहीं हो पा रहे, उनका बिजनेस बढ़ नहीं रहा है। हाँ, खुदा कहता है, क्या कहता है? तू जितने कामों में हाथ लगाएगा मैं तुझे आशीष दूंगा। लेकिन प्रश्न ये उठता है, प्रश्न ये उठता है कि अब तक आपके बिजनेस में आशीष क्यों नहीं है कि बिजनेस बढ़े? आपके जॉब में ब्लेसिंग क्यों नहीं है कि आपका जॉब बढ़े? कारण क्या है? रीजन क्या है? आपको मैं बता दूं, रीजन यह है कि आपने परमेश्वर की शर्तों को पूरा नहीं किया। लेकिन अगर खुदा की शर्तों को अगर हम पूरा करेंगे मेरे प्रियो, क्या है शर्त? यहोवा की सुनो, मतलब उसका वचन सुनो, उसका वचन मानो, उसके वचन पर चलो, तो क्या होगा? यह आशीष आपके जीवन में पूरी हो जाएगी। आप बिजनेस को छुओगे, बिजनेस आशीषित हो जाएगा। आप जॉब को छुओगे, जॉब आशीषित हो जाएगा। आप पैसे को छुओगे, पैसा आशीषित हो जाएगा। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? आगे।
यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञाओं को मानते हुए उसके मार्गों पर चले तो वह अपनी शपथ के अनुसार तुझे अपनी पवित्र प्रजा करके स्थिर रखेगा।
हाँ,
और पृथ्वी के देश देश के सब लोग ये देखकर कि तू यहोवा का कहलाता है तुझसे डर जाएंगे।
हाँ,
और जिस देश के विषय यहोवा ने तेरे पूर्वजों से शपथ खाकर तुझे देने को कहा था, उसमें वो तेरी संतान की और भूमि की उपज की और पशुओं की बढ़ती करके तेरी भलाई करेगा।
हाँ, हाँ, परमेश्वर कहता है कि यदि तू मेरे वचन को सुनेगा, मेरे वचन को मानेगा और मेरे वचन पर अगर तू चलेगा तो तू मेरी निज प्रजा कहलाएगा, तू मेरा कहलाएगा, और ये दुनिया भी जान जाएगी कि ये सर्वशक्तिमान परमेश्वर की औलाद है और संतान है, और लोग तुझसे डरेंगे। इसलिए डरेंगे क्योंकि इसका जो परमेश्वर है वो इसकी ओर से लड़ता है, हमको दंडित करता है, हमको ताड़ना देता है। लोग और दुनिया डरेंगे और वो जान जाएंगे कि ये सर्वशक्तिमान की परमेश्वर की औलाद है और ये संतान है। कब? जब हम परमेश्वर की सुनेंगे तब, जब हम उसके वचन को मानेंगे तब, जब हम उसके वचन पर चलेंगे, हम उसकी निज प्रजा होंगे, हम उसकी संतान होंगे मेरे प्रियो। और याद रखो, दुनिया के लोग जब जानेंगे कि ये परमेश्वर के हैं, वो डरेंगे, बाइबल कहती है, वो डरेंगे, बाइबल कहती है। और इतना ही नहीं, परमेश्वर कहता है मैं तेरी संतान को बढ़ाऊंगा, मैं तेरी संतान को बुद्धिमान बनाऊंगा, उसकी पढ़ाई लिखाई में मैं उसको बढ़ाऊंगा, मैं उसके कॉलेज में उसको बढ़ाऊंगा, मैं जॉब में उसको बढ़ाऊंगा, मैं उसके बिजनेस को बढ़ाऊंगा, मैं उसके फाइनेंस को बढ़ाऊंगा, अर्थात मैं तेरी संतान को अत्यधिक आशीषित करूंगा। कितनों को समझ में आ रहा है? फिर प्रभु कहता है कि मैं तेरे भूमि के उपज को बढ़ाऊंगा, तेरे भूमि के उपज को बढ़ाऊंगा, मतलब खुदावंत आपकी धन और संपत्तियों को बढ़ाएगा मेरे प्रियो। भूमि की उपज मतलब जब हम खेत में जब हम बीज बोते हैं, फसल होता है ना, फसल, खुदा कहता है तेरे खेत के फसल को मैं बढ़ाऊंगा, उस फसल की उपज को बढ़ाऊंगा। नौकरी में मैं तेरे फाइनेंस को बढ़ाऊंगा, तेरी सैलरी को बढ़ाऊंगा। बिजनेस में मैं ग्राहकी बढ़ाऊंगा जिससे तेरी आर्थिक उन्नति होने लगेगी। अर्थात नौकरी में तेरी सैलरी बढ़ाऊंगा, बिजनेस में तेरे फाइनेंस को बढ़ाऊंगा, खेतीबाड़ी में तेरी फसल को बढ़ाऊंगा। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? कितने लोगों को समझ में आ रहा है? लेकिन ये आशीष तब हमारे जीवन में पूरी होती है मेरे प्रियो, जब हम खुदा की शर्तों को पूरा करते हैं। क्या है उसकी शर्त? उसके वचन को सुनो, मानो और उसके वचन पर चलो, तब ये आशीष पूरी होंगी यीशु मसीह के नाम में।
और जिस देश के विषय यहोवा ने तेरे पूर्वजों से शपथ खाकर तुझे देने को कहा था, उसमें वो तेरी संतान की और तेरी भूमि की उपज की और पशुओं की बढ़ती करके तेरी
पशुओं पशुओं की बढ़ती करके तेरी भलाई करेगा। पशुओं की बढ़ती मतलब कि उन दिनों में मेरे प्रियो जो धन थे ना, वो उन दिनों में पशुधन बड़ा महत्व रखता था। पशुधन उन दिनों में जिसके पास में जिसके पास में जितना ज्यादा जानवर होते थे वो उतना रिच होता था, वो उतना धनवान होता था। लेकिन आज की डेट में खुदा क्या कहता है? आज की डेट में खुदा कहता है कि मैं तेरी प्रॉपर्टी को बढ़ाऊंगा, तेरी धन, तेरे धन को बढ़ाऊंगा, तेरी संपत्ति को बढ़ाऊंगा, जमीन जायदाद को बढ़ाऊंगा, तेरे घर को बढ़ाऊंगा, कपड़ा बढ़ाऊंगा, खाना पीना मैं सब कुछ बढ़ा दूंगा। और इतना बढ़ा दूंगा कि तेरे पास में इतना होगा कि तू देगा तो भी तेरे पास में कम नहीं होगा। अर्थात तू अपनी लाइफ में, तू अपनी लाइफ में, अपने जीवन में तू अमीरी को देखेगा, सफलता को देखेगा और संपन्नता को देखेगा। खुदा कहता है मैं तुझे इतना ब्लेस करूंगा। बारह वचन,
यहोवा तेरे लिए अपने आकाश रूपी उत्तम भंडार को खोलकर तेरी भूमि पर समय पर मेंह बरसाया करेगा और तेरे सारे कामों पर आशीष देगा।
तेरे सारे कामों पर आशीष देगा, तेरी भूमि पर मेंह बरसाएगा, मतलब कि तेरे हाथों के कामों पर वो आशीष देगा।
और,
हाँ,
और तेरे सारे कामों पर आशीष देगा और तू बहुतेरी जातियों को उधार देगा, परंतु किसी से तुझे उधार लेना ना पड़ेगा।
सबसे बड़ी बात है, आज अधिकांश लोग कर्जे में डूबे हुए हैं।
कोई बिजनेस के कारण कर्जे में डूबा है, कोई लोन लेकर के कर्जे में डूबा हुआ है, अधिकांश लोग कर्जे में डूबे। लेकिन प्रभु क्या कह रहा है मालूम है? प्रभु कह रहा है कि जब मेरी आशीष तेरे ऊपर में आएगी तो तू उधारी लेने वाला नहीं, तू उधारी देने वाला बन जाएगा। और यहां पर क्या लिखा हुआ है? तू एक और दो को उधारी नहीं देगा। पढ़ो,
तू बहुतेरी जातियों को उधार देगा,
तू बहुत तेरी जातियों को उधार देगा, मतलब बहुत सारी जातियों को तू उधार देगा। एक दो तीन चार नहीं, तू बहुत सारी जातियों को उधार देने वाला बन जाएगा। कितने को समझ में आ रहा है? कितने को समझ में आ रहा है? एक चीज याद रखना मेरे प्रियो, जो उधारी लेते हैं, जो उधारी लेने का जिनका जीवन है ना, वो आशीष नहीं है। जो उधारी लेते हैं ना, वो खुदा की ओर से नहीं है। लेकिन मैं बता रहा हूं, जो लोग उधारी देते हैं ना, उनके ऊपर खुदा की आशीष है। खुदा हमको उधारी लेने वाला नहीं बनाना चाहता, उसकी इच्छा नहीं है हम उधारी लें, उसकी बिल्कुल इच्छा नहीं है हम उधारी लें। खुदा क्या चाहता है मालूम है? खुदा ये चाहता है हम उधारी ना ले, परंतु हम उधारी देने वाले बन जाएं। ओके, देखो उसके आगे का वचन देखते हैं।
और यहोवा तुझको पूंछ नहीं किंतु सिर ही ठहराएगा,
हाँ, यहोवा तुझको पूंछ नहीं किंतु सिर ही ठहराएगा। सिर मतलब हेड, हेड। अगर खुदा की आशीष आपके जीवन में ना, आप हर जगह हेड होगे, हेड। जॉब में हेड होगे, बिजनेस में हेड होगे, फैमिली में हेड होगे, समाज में हेड होगे, खानदान में हेड होगे, हमेशा आप हेड होगे। हेड, हेड मतलब आपकी कुर्सी ऊंची होगी। कितनों को समझ में आ रहा है? आपकी कुर्सी ऊंची होगी, वो आपको हेड बनाएगा, पूंछ नहीं बनाएगा। पूंछ का मतलब जानते हैं क्या होता है? पूंछ जानते हैं पूंछ मतलब क्या होता है? हाँ, एक कहावत है, एक कहावत है, जब कोई व्यक्ति किसी के पीछे जी हुजूरी करता है ना, जी हुजूरी करता है, तो क्या बोलते हैं? देखिए उसकी पूंछ है, देखिए उसकी पूंछ है, जी हुजूरी करता रहता है उसके पीछे। कितने को समझ में आ रहा है? कितने को समझ में आ रहा है? हमको खुदा ने दूसरों की जी हुजूरी करने के लिए नहीं बुलाया है। हमको खुदा ने दूसरों की जी हुजूरी करने के लिए नहीं बुलाया, मतलब दूसरों की पूंछ के पीछे पूंछ पकड़ने वाला नहीं बनाया, परंतु खुदा ने हमको अगवा बनाया, लोग हमारे पीछे फॉलो करेंगे। हम आगे हैं, हम लीडर हैं, हम अगवे हैं, हम हेड हैं, लोग हमको फॉलो करेंगे, लोग हमको फॉलो करेंगे। कितनों को समझ में आ रहा है? हमको पूंछ नहीं बनाया खुदा ने, हमको हेड बनाया है। हम किसी की जी हुजूरी नहीं करेंगे, परंतु खुदा ने हमको हेड बनाया है, लोग हमारे पीछे होंगे। कितनों को समझ में आ रहा है? कितनों को समझ में आ रहा है? ये खुदा की आशीष है। देखो आगे क्या लिखा।
और तू नीचे नहीं परंतु ऊपर ही रहेगा।
हाँ,
यदि परमेश्वर यहोवा की आज्ञाएं जो मैं आज तुझको सुन,
तू नीचे नहीं परंतु तू ऊपर ही रहेगा यदि परमेश्वर की तू आज्ञाओं को माने, अर्थात वही शर्त। ये सारी आशीष, ये जो 21 ब्लेसिंग मैंने आपको बताई, ये जो 21 आशीष जो मैंने आपको बताया, आपके जीवन में पूरी हो जाएगी।
और याद रखना, आप जीवन के किसी भी क्षेत्र में आप नीचे नहीं, आप हमेशा टॉप में होगे। पैसों में टॉप में, जॉब में टॉप में, बिजनेस आपका टॉप में, जॉब आपका टॉप में, जॉब में आपका पद टॉप में, फाइनेंस आपका टॉप में, पढ़ाई लिखाई टॉप में, आपका कॉलेज टॉप में। आप जीवन के हर एक क्षेत्रों में खुदा कहता है मैं तेरे को ऊंचा ही रखूंगा, मैं तुझे टॉप में ही रखूंगा। आमीन, आमीन। लेकिन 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 बहुत से लोग ये आशीषों को प्राप्त करते हैं और गवाही के साथ आते हैं, लेकिन बहुत से लोग आशीषों को प्राप्त नहीं कर पाते, उनके जीवन में कोई गवाही नहीं होती। कारण क्या है? एक है जो शर्त पूरी करता है, दूसरा है जो शर्त पूरी नहीं करता।